कल से खत्म होगी शनि की साढ़े साती, इन पाँच राशियों को मिलेगी अपार खुशियाँ। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में शनिदेव को न्याय का देवता बताया गया है। ऐसा बताया जाता है कि शनिदेव मनुष्य को उनके कर्मों के हिसाब से शुभ या अशुभ फल देते हैं। यदि किसी व्यक्ति के कुंडली में शनि की शुभ स्थिति है तो इसकी वजह से उस व्यक्ति को अपने जीवन में सभी सुख सुविधाओं की प्राप्ति होती है। उस व्यक्ति का जीवन हँसी खुशी में व्यतीत होता है। परंतु अगर किसी व्यक्ति के कुंडली में शनि की अशुभ स्थिति होती है तो इसकी वजह से जीवन में एक के बाद एक कई प्रकार की परेशानियाँ, मुसीबतें उत्पन्न होने लगती है। व्यक्ति को अपने काम में सफलता नहीं मिलती। किसी न किसी वजह से अक्सर वह व्यक्ति परेशान रहता है। शनिदेव की चाल बहुत ही धीमी होती है। यह एक राशि में दूसरी राशि बदलने में लगभग ढाई वर्ष लगा देते हैं। यानी अगर किसी व्यक्ति के राशि में शनिदेव की उपस्थिति है तो ढाई वर्षों तक उसका प्रभाव रहेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर किसी इंसान के ऊपर शनि की महादशा, साढ़े साती और शनि की ढैया का प्रभाव है तो जीवन में उसके कई प्रकार की उसे परेशानियों का उत्पन्न यानी कि सामना करना पड़ता है और कई प्रकार की परेशानियाँ उत्पन्न होने लगती है। दोस्तों, आपके ऊपर शनि भारी है या नहीं, इसे कैसे पहचान सकते हैं? इसके लिए ज्योतिष शास्त्र में कुछ ऐसे संकेत बताए गए हैं जिसकी सहायता से आप इस बात को जान सकते हैं। आपको हम बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जिन लोगों के ऊपर शनि भारी रहते हैं, उन लोगों के सिर के बाल गिरने लगते हैं। ऐसे संकेत इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि उस व्यक्ति के ऊपर शनि की छाया पड़ना शुरू हो चुकी है। अगर आपको अपने जीवन में इस तरह के संकेत मिल रहे हैं तो तुरंत आप शनिदेव को प्रसन्न करने का उपाय कीजिए। दोस्तों, शनि अशुभ होने की वजह से व्यक्ति गलत कामों की तरफ जाने लगता है, व्यवहार में उसके बदलाव आ जाता है, मन में उसके कई तरह के बदलाव देखने को मिलते हैं। व्यक्ति को किसी न किसी से नुकसान का सामना करना पड़ता है। शनि भारी होने की वजह से व्यक्ति का स्वभाव बदल जाता है, शरीर में आलस्य भर जाते हैं, घूमने फिरने में मन लगा देते हैं। व्यक्ति के कामकाज को टालने की आदत होती है। इतना ही नहीं बल्कि शनि खराब होने की वजह से कामकाज में बाधाएँ उत्पन्न होने लगती है। बनते बनते काम बिगड़ जाते हैं, नौकरी छूट जाती है, बिजनेस व्यापार धीरे धीरे चलने लगते हैं, दाढ़ी बाल हमेशा बड़े रहते हैं। इंसान की रुचि गलत कार्यों में, गलत संगो संग, संगत में और मांस मदिरा खाने पीने में अधिक होने लगती है। अगर व्यक्ति के ऊपर शनि की अशुभ दृष्टि होती है तो व्यक्ति कोई ना कोई झूठ भी बोलनी शुरू कर देते हैं। घर की दीवारें अचानक से गिरने लगती हैं और घर में अगर कोई पालतू जानवर है तो अचानक उनकी मृत्यु हो जाती है। इंसान की नौकरी, बिज़नेस व्यापार में अधिक परेशानियाँ होने लगती है। दोस्तों, आपको अपने जीवन में इस तरह के संकेत नज़र आते हैं तो आप तुरंत सावधान हो जाइए और भगवान शनिदेव को प्रसन्न करने का उपाय करने चाहिए। शनिदेव के प्रकोप से बचने के लिए ज्योतिष शास्त्र में बहुत ही सरल उपाय बताए गए हैं। जैसे कि हनुमान चालीसा का पाठ करें, शनि चालीसा का पाठ करें, महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें, शनि अष्टक का पाठ करें और ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप ज़रूर करें। दोस्तों, अगर आप ऐसा करते हैं तो शनिदेव उस व्यक्ति पर, जो भी व्यक्ति ऐसा करता है, शनिदेव उस व्यक्ति पर विशेष कृपा दृष्टि निरंतर बरसाए रहते हैं और शनिदेव की कृपा उस व्यक्ति के ऊपर निरंतर बनी रहती है। दोस्तों, यदि आप इनमें से कोई भी उपाय निरंतर अपने जीवन में करते हैं तो भगवान शनिदेव की कृपा से चाहे आपके ऊपर साढ़े साती हो, ढैया हो, उसका असर नहीं पड़ेगा और शुभ दृष्टि आपके ऊपर सदैव भगवान शनिदेव की बनी रहेगी। इसके साथ ही साथ बहुत कम मेहनत करने के बजाय आपको ज़बरदस्त सफलता आपके जीवन में प्राप्त होगी, सुख सुविधाएँ प्राप्त होंगी। दोस्तों, बता दें कि माता लक्ष्मी जी को धन की देवी कहा जाता है और हर कोई यही चाहता है कि उसके ऊपर माता लक्ष्मी की अपार कृपा बनी रहे, जिससे उसके जीवन में कभी भी सुख सुविधाओं की कमी ना हो, सुख समृद्धि हमेशा बनी रहे। इसी क्रम में ज्योतिष के मन ज्योतिष के मत के अनुसार, ग्रहों के चाल के अनुसार कल से ऐसे संयोग बन रहे हैं कि कल सुबह से माता लक्ष्मी और भगवान शनिदेव एक साथ प्रसन्न हो रहे हैं, जिसकी वजह से कुछ राशियों की अब किस्मत चमकने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इन राशि वालों के बारे में, होने वाले लाभ के बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएँगे। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहली जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर मिथुन राशि। मिथुन राशि आपको बता दें कि अब आप लोगों का बुरा समय खत्म होने वाला है। इस राशि वाले व्यक्तियों के ऊपर शनिदेव मेहरबान होने वाले हैं। इस राशि वाले व्यक्तियों को मान सम्मान की प्राप्ति होगी और आपको ज़बरदस्त सफलता हासिल होने वाली है। इसके साथ ही साथ स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से आपको छुटकारा प्राप्त होगा। आप अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त करेंगे। घर परिवार में आपको खुशियों का वातावरण बना रहेगा। दोस्तों, अगली जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि वाले जातकों के ऊपर शनिदेव की महान कृपा दृष्टि बरसने वाली है। आपके जीवन में जो भी समस्याएँ चली आ रही थी, उन सभी समस्याओं का अब अंत होने वाला है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आपको आने वाले समय में अचानक अच्छे लाभ के योग बनेंगे। आपको मुनाफा ज़बरदस्त होगा, अधिकारियों का पूरा पूरा सहयोग प्राप्त होगा। नौकरी पेशा वाले व्यक्तियों को पदोन्नति हासिल हो सकती है। दोस्तों, अगली जो राशि यानी जो तीसरी आती है, तो वो है यहाँ पर दोस्तों बता दें मकर राशि। मकर राशि के को अब आपकी किस्मत ज़बरदस्त लाभ मिलेगी। हालाँकि आपके ऊपर शनि की साढ़े साती रहेगी, लेकिन शुभ दृष्टि बनी रहेगी। व्यापारिक क्षेत्र में आपको ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। मनचाही नौकरी मिलेगी, मनचाही आपके बिज़नेस व्यापार में मुरादें पूरी होंगे। कई प्रकार के लाभ देखने को मिलेंगे। जो भी कार्य अधूरे पड़े थे वो भी कार्य पूरे हो जाएँगे। भगवान शनिदेव की अपार कृपा दृष्टि बरसेगी। नौकरी की चाहत रखने वालों को नौकरी की प्राप्ति होगी और कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी। अब अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के को अब आपकी आमदनी बढ़ेगी। सभी कष्ट भगवान शनिदेव की कृपा से दूर होंगे। तेज़ी से जीवन में सफलता हासिल करते हुए बढ़ेंगे। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होंगी। भगवान शनिदेव की कृपा से आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे, आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे। साथ ही व्यापारिक क्षेत्र में किसी प्रकार की रुकावटें थी तो वो भी आपकी दूर होने वाली है। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे उन्हें पूरा कर सकते हैं। अब अगली यानी जो पांचवी जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर सिंह राशि। सिंह राशि का तो अब आपकी आमदनी बहुत तेज़ी से बढ़ेगी। कल से आपको साढ़े साती का असर नहीं होगा। भगवान शनिदेव की विशेष कृपा दृष्टि बरसेगी। आपको अपार धन संपत्ति के मालिक बन सकते हैं। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। बता दें कि इस समय आप जो भी कार्य करेंगे, जो भी निर्णय लेंगे, भगवान शनिदेव की कृपा से ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। अपार खुशियाँ प्राप्त होंगी। विदेश जाने की योजनाएँ बनाएँगे, विदेशी कंपनी से लाभ होगा। साथ ही साथ धन की वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ देखने को मिलेगा और जो भी लाभ यानी नहीं मिल पा रहे थे वो अब भगवान शनिदेव कृपा से मिलने वाले हैं। दोस्तों अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है यहाँ पर धनुराशि। धनुराशि के को अब आपकी आमदनी बहुत तेज़ी से बढ़ेगी। कई प्रकार के लाभ देखने को मिलेंगे। शिक्षा के क्षेत्र में सुधार होगा, प्रेम जीवन में खुशियाँ बरसेंगी, लव लाइफ अच्छी रहेगी और स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से बाहर निकलेंगे। साथ ही साथ करियर में उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी, नई जॉब लगेगी, बिज़नेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल होगी, रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, धन संपत्ति के साथ साथ आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा, लॉटरी सट्टा से लाभ होगा, विशेष खुशियाँ प्राप्त होने वाली है। तो दोस्तों इन राशियों को विशेष लाभ होने वाला है। तो दोस्तों कमेंट में लिखेगा जय शनिदेव, साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।